मित्रों जय माता दी। आप देख रहे हैं Dharma Shiksha. Dharma Shiksha में हर रोज की तरह एक बार फिर से मैं हाजिर हूं आज का संपूर्ण राशिफल लेकर। यह संपूर्ण राशिफल है रविवार यानी कि 30 जनवरी 2022 का। अगर आज के पंचांग की बात करें तो आज है विक्रम संवत 2078 माघ माह कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि, जो कि आज दिन के तीन बजकर सत्ताईस मिनट तक रहने वाला है। तदुपरांत फिर चतुर्दशी तिथि आरंभ हो जाएगी। नक्षत्र आज का रहने वाला है पूर्वाषाढ़ा, जो कि आज रात्रि के दस बजकर अट्ठावन मिनट तक रहने वाला है। तदुपरांत फिर उत्तराषाढ़ा नक्षत्र आरंभ हो जाएगा। व्रत त्योहार में आज है महाशिवरात्रि का व्रत। मित्रों, अगर आपको आज का पंचांग और भी विस्तार से जानना है, एक एक मुहूर्तों को हम जानना है, तो डिस्क्रिप्शन में आज के पंचांग का लिंक दिया हुआ है, वहां जाकर आप आज का पंचांग विस्तार पूर्वक देख सकते हैं, सभी मुहूर्तों की जानकारी ले सकते हैं। मित्रों, आज के संपूर्ण राशिफल के वीडियो में हम जानने वाले हैं कुल 12 राशियों का आज का राशिफल। साथ ही हम जानेंगे आज का शुभ समय, अशुभ समय, दिशाशूल, शुभ खाद्य, राशि अनुसार क्या खाद्य पदार्थ आपके लिए शुभ रहेगा, राशि अनुसार कौन सा रंग आपके लिए शुभ रहेगा और राशि अनुसार कौन सा लकी नंबर आपके लिए आज रहने वाला है। तो वीडियो में हमारे साथ अंत तक बने रहिए ताकि आपको संपूर्ण राशिफल की जानकारी मिल पाए। राशिफल का वीडियो पसंद आए, जानकारी अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, साथ ही कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। मित्रों, 12 राशि के राशिफल आपको बताऊं उससे पहले आइए एक नजर डालते हैं आज के ग्रहों की स्थिति पर, क्योंकि ग्रहों की स्थिति पर ही पूरा का पूरा राशिफल निर्भर करता है। आज राहु वृष राशि में, केतु वृश्चिक राशि में, चंद्रमा, मंगल, शुक्र तीनों एक साथ धनु राशि में, बुध, शनि और सूर्य के साथ मकर राशि में, गुरु kumb राशि में विराजित है। धनु राशि में चंद्रमा आज रात्रि के चार बजकर छत्तीस मिनट तक रहेंगे, उसके बाद फिर चंद्रमा का मकर राशि में प्रवेश हो जाएगा। तो इन्हीं सभी ग्रहों का मिलाद हाल आज के राशिफल में हम जानेंगे। तो आइए बात करेंगे पहली राशि मेष राशि की। मेष राशि में चंद्रमा पांचवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप मेष राशि वालों के लिए आज का दिन आध्यात्मिक दृष्टि से बहुत ही बढ़िया रहने वाला है। भगवान की पूजा पाठ में आपको सफलता मिलेगी, भगवान का आशीर्वाद आपको प्राप्त होगा, अपने से बड़े और गुरुजनों का आशीर्वाद आपको प्राप्त होगा। तीर्थ यात्रा के योग बन सकते हैं, अच्छे समाचार की प्राप्ति भी होगी। अगर कहीं मेहमान बनकर जाते हैं तो आपका स्वागत बहुत अच्छे तरीके से किया जाएगा, मेहमान नवाजी का पूरा आनंद आप उठा पाएंगे। मित्रों तथा बड़े भाई बहनों के सहयोग से कैरियर में सफलता मिल सकती है। माता के स्वास्थ्य का आपको ध्यान रखना चाहिए। आज बात करेंगे व्यापार और धन की, तो आपके भाग्य में वृद्धि होगी, आय के स्रोत बढ़ेंगे, व्यापार में लाभ होगा, बड़े भाई बहनों का सहयोग भी प्राप्त होगा। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज के दिन उत्तम रहने वाला है।
सफलता प्राप्ति के होगी। जो विद्यार्थी प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उन्हें भी सफलता आज मिल सकती है। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य की दृष्टि से आज के दिन आपके लिए सामान्य रहने वाला है। मौसमी बीमारियां किन्हीं किन्हीं जातकों को आज परेशान कर सकती है, तो अपने स्वास्थ्य का ध्यान जरूर रखें। प्रेम संबंध की बात करें, प्रेम संबंधों के लिए भी आज का दिन बढ़िया रहने वाला है। जीवन साथी से सामंजस्य बना रहेगा। आज के दिन अगर बादाम खाते हैं तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग पीला रंग, लकी नंबर आज का रहने वाला चार। बात करेंगे वृष राशि की। वृष राशि में चंद्रमा छठे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप वृष राशि वालों को आज संतान की तरफ से थोड़ी चिंता रह सकती है, तो अपने संतान का ध्यान रखें। आपके अधीनस्थ कर्मचारी और नौकरों का सहयोग आज आपको भरपूर मिलने वाला है। हिम्मत और पराक्रम आपका बना हुआ रहेगा। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो आज के दिन आपके लिए काफी उन्नतिदायक रहने वाला है। आपकी उन्नति हो सकती है, आय के नए स्रोत बनेंगे। साथ ही साथ व्यापार में भी लाभ आपको होगा। पैतृक संपत्ति का लाभ आपको मिल सकता है। डूबा हुआ फंसा हुआ कोई धन भी प्राप्त हो सकता है। छोटे भाई बहनों से सहयोग तथा लाभ आपको आज मिल सकता है। बात करेंगे विद्यार्थी की। विद्यार्थियों के लिए आज का दिन मध्यम रहने वाला है। विद्यार्थियों की एकाग्रता में कमी आ सकती है। कैरियर में संघर्ष के योग बन रहे हैं, लेकिन संघर्ष के पश्चात सफलता मिलने के योग भी बन रहे हैं। स्वास्थ्य की बात करें, स्वास्थ्य आपका अच्छा रहने वाला है, फिर भी अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें। प्रेम संबंध की बात करें, प्रेम संबंधों के लिए आज के दिन सामान्य रहने वाला है। जीवन साथी से सामंजस्य बना के रखें। आज के दिन का चुकंदर अपने खाद्य पदार्थ में शामिल करेंगे आप तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग गुलाबी रंग, लकी नंबर आज का रहने वाला है छह। बात करेंगे मिथुन राशि की। मिथुन राशि में चंद्रमा सातवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप मिथुन राशि के जातकों के लिए आज का दिन प्रसन्नता से भरा हुआ रहने वाला है। आज दिन भर में आपको कुछ अच्छे समाचार की प्राप्ति हो सकती है। परिवारजनों और सगे संबंधियों में आपस में प्रेम और सद्भाव बना रहेगा। ऑफिस में भी सहकर्मियों का सहयोग प्राप्त होगा आपको। सरकारी कार्यों से आपको लाभ मिलेगा। आज किसी प्रियजन की मदद से आपके लिए अच्छा होने वाला है। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो आज पार्टनरशिप के माध्यम से व्यापार में लाभ हो सकता है आपको। ससुराल के पक्ष से भी कुछ धन की प्राप्ति हो सकती है। भूमि, प्रॉपर्टी और मकान के सुख में वृद्धि हो सकती है। आपके व्यक्तिगत सुख में भी वृद्धि होगी। आपकी आय में बढ़ोतरी होगी और बचत भी आपकी आज बढ़ती हुई नजर आ रही है। बात करेंगे विद्यार्थी की। विद्यार्थियों के लिए आज का दिन उत्तम रहने वाला है। मेहनत करें, उसका पूरा फल आपको जरूर मिलेगा। स्वास्थ्य की बात करें, स्वास्थ्य आपका अच्छा रहने वाला है। मौसमी बीमारियों से सचेत रहें, ठंडी चीजें खाने से बचें। प्रेम संबंध की अगर बात करें तो प्रेम संबंध में दाम्पत्य जीवन की खुशियां बढ़ सकती है। जीवन साथी के सहयोग से आपके काम भी बन सकते हैं। प्रेम संबंधों के लिए आज का दिन बहुत ही अच्छा रहने वाला है। आज के दिन का जौ, ये जौ से बनी हुई चीजें खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग फिरोजी रंग, लकी नंबर आज का रहने वाला है तीन।
बात करेंगे कर्क राशि की। कर्क राशि में चंद्रमा आज आठवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप कर्क राशि के जातकों के व्यक्तित्व में निखार आ सकता है, आत्मविश्वास में बढ़ोतरी हो सकती है। आज के दिन अपने व्यक्तित्व पर विशेष तौर पर ध्यान दें। आज के अपने गुस्से पर भी नियंत्रण रखें। किसी से भी वाद विवाद में ना पड़े। पड़ोसियों तथा छोटे भाई बहनों से संबंध मधुर रखने का प्रयास करें। घर से जब भी बाहर निकलें तो वाहन को नियंत्रण में चलाएं, धीरे चलाएं। आज लड़ाई झगड़े के साथ साथ दुर्घटना के भी योग बन रहे हैं, तो आपको थोड़ा संभल कर रहना होगा। आज के दिन जब भी घर से बाहर निकलें तो वीडियो के अंत में बताए गए शुभ खाद्य को खाकर ही निकलें, ताकि घर से बाहर आपको किसी प्रकार के दुर्घटना या लड़ाई झगड़े का सामना ना करना पड़े। व्यापार और धन की बात करें तो आय की दृष्टि से आज के दिन आपके लिए सामान्य रहने वाला है। अपने व्यापार पर ध्यान दें। विद्यार्थी के लिए बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज के दिन सामान्य से थोड़ा कम रहेगा। विद्यार्थी अपने मन को भटकने से बचाएं। आज आपका मन अपेक्षाकृत ज्यादा चंचल रह सकता है। स्वास्थ्य की बात करें, स्वास्थ्य संबंधी कुछ परेशानियां आ सकती है आपको। मानसिक तनाव रह सकता है, किसी प्रकार की चिंता रह सकती है। प्रेम संबंध की बात करें तो जीवन साथी से सामंजस्य बना के रखें। जीवन साथी से आज मनमुटाव होने की संभावना भी बन रही है। आज के दिन अगर दही खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग पीला रंग, लकी नंबर दो रहेगा। बात करेंगे सिंह राशि की। सिंह राशि में चंद्रमा नौवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप सिंह राशि वालों के लिए आज के दिन बढ़िया रहने वाला है। आध्यात्मिक सुख मिलेगा आपको। पूजा पाठ में, धार्मिक कार्यों में आपका मन लगेगा। भगवान की भी कृपा पर बनेगी। सरकारी ऑफिस से संबंधित कार्य आपके आज सफल रहने वाले हैं। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो धन प्राप्ति के नए अवसर आपको मिल सकते हैं। व्यापार में भी लाभ होगा। ऑफिस में सहकर्मियों का सहयोग भी प्राप्त होगा। विद्यार्थी की बात करेंगे तो विद्यार्थियों के लिए आज के दिन उत्तम रहने वाला है। मां सरस्वती की कृपा आप पर बनी रहेगी। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य की दृष्टि से आज के दिन आपके लिए बढ़िया रहने वाला है, लेकिन गैस संबंधित कुछ समस्या रह सकती है, तो बाहर के खाने से बचें, इससे आपका स्वास्थ्य खराब हो सकता है। बात करेंगे प्रेम संबंध की। प्रेम संबंध में आज का दिन ठीक ठाक रहने वाला है। जीवन साथी के मन में विश्वास बढ़ाने की कोशिश करें, इससे आपके संबंध सुदृढ़ होंगे। आज के अगर सेब अपने खाद्य पदार्थ में शामिल करेंगे आप तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग पीला रंग, लकी नंबर एक रहेगा। बात करेंगे कन्या राशि की। कन्या राशि में चंद्रमा दसवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप कन्या राशि वालों के लिए आज के दिन बढ़िया रहने वाला है। प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। जहां कहीं भी जाएंगे आपको मान सम्मान मिलेगा। भविष्य के लिए आपको इस सकारात्मक योजना आज बना सकते हैं। दूसरे शब्दों में कहें तो आज का बनाया हुआ योजना आपको आने वाले दिनों में सफलता की प्राप्ति करा सकता है। व्यापार और धन की बात करें, सभी प्रकार की भौतिक सुख सुविधाएं आपको मिलेंगी, जैसे मकान, भूमि, वाहन। माता के सुख में वृद्धि होगी। जो भी कार्य आप अपने दैनिक जीवन में करते हैं उसमें आपकी रुचि बनी रहेगी, जिसके फलस्वरूप उस कार्य में आपको सफलता भी मिलेगी।
आर्थिक दृष्टि से आज के दिन आपके लिए बढ़िया रहने वाला है। व्यापार में लाभ होने के योग भी बन रहे हैं। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज के दिन बढ़िया रहने वाला है। अपने लक्ष्य को साधने के लिए विशेष रणनीति बनाएं, इससे आपको फायदा होगा। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य की दृष्टि से आज के दिन आपके लिए बढ़िया रहने वाला है, लेकिन आपकी मानसिक शांति आज अस्थिर रह सकती है, किसी प्रकार की चिंता रह सकती है। प्रेम संबंध की बात करें, प्रेम संबंधों के लिए आज के दिन सामान्य रहने वाला है। जीवन साथी से आपसी सामंजस्य बना के रखें। आज के दिन अगर ब्राउन राइस यानी कि पक्का चावल खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग महरून रंग, लकी नंबर आज का नौ रहेगा। बात करेंगे तुला राशि की। तुला राशि में चंद्रमा ग्यारहवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप तुला राशि वालों के करियर के लिए आज के दिन बहुत ही बढ़िया रहने वाला है। आज आपको परिवारजनों का पूरा साथ मिलेगा, खास करके छोटे भाई बहनों से। ऑफिस में भी सहकर्मियों का सहयोग प्राप्त होगा। आज के दिन आपके लिए यात्रा के योग बन रहे हैं और यात्रा आपकी शुभ रहने वाली है। पिता का भरपूर सहयोग मिल सकता है। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो तुला राशि के जातक भौतिक सुख सुविधाओं की चीजें बेचते हैं, उनको व्यापार में लाभ हो सकता है, उनके व्यापार में वृद्धि होगी। कहीं अगर आपके पैसे बकाया हैं तो वहां से पैसे जरूर मांगे, वहां से पैसे आपको मिल सकते हैं। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज के दिन बढ़िया रहने वाला है। मेहनत करें, उसका पूरा फल आपको जरूर मिलेगा। स्वास्थ्य की बात करें, स्वास्थ्य की दृष्टि से आज के दिन आपके लिए बढ़िया रहने वाला है। सुबह अंकुरित अनाज खाएं, इससे आपका पेट साफ रहेगा, स्वस्थ भी रहेंगे आप। प्रेम संबंध की बात करें, प्रेम संबंधों के लिए आज के दिन बढ़िया रहने वाला है। जीवन साथी के साथ कुछ खाली समय व्यतीत करें, संबंध इससे आपके और भी ज्यादा मधुर होंगे। आज के दिन अगर बादाम अपने खाद्य पदार्थ में शामिल करते हैं आप तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग गुलाबी रंग, लकी नंबर पांच रहेगा। बात करेंगे वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि में चंद्रमा बारहवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप वृश्चिक राशि वालों के लिए आज के दिन उत्तम रहने वाला है। तरह तरह के स्वादिष्ट भोजन और मिठाइयां खाने के योग बन रहे हैं। परिवार में तथा रिश्तेदारों में आपसी सामंजस्य भी बना रहेगा। व्यापार और धन की बात करें, बचत में वृद्धि होगी, व्यापार में लाभ होगा। बैंक बैलेंस और बचत आपकी आज बढ़ती हुई नजर आ रही है। आज आपके लिए वस्त्र, आभूषण, रत्न खरीदने के योग भी बन रहे हैं। विद्यार्थी की बात करेगा तो विद्यार्थियों के लिए आज के दिन मध्यम रहने वाला है। लक्ष्य को प्राप्ति के लिए ज्यादा मेहनत आपको करना पड़ सकता है, तो मेहनत में किसी प्रकार की कोई कमी बिल्कुल न रखें। स्वास्थ्य की बात करें, स्वास्थ्य की दृष्टि से आज के दिन आपके लिए ठीक ठाक रहने वाला है। किसी प्रकार की चिंता आपको रह सकती है, साथ ही अनिद्रा का सामना भी करना पड़ सकता है, तो अपने स्वास्थ्य का ध्यान जरूर रखें। प्रेम संबंध की बात करें, प्रेम संबंधों के लिए आज के दिन मध्यम रहने वाला है। जीवन साथी के साथ दिन भर में कुछ अनबन होने की संभावना बन रही है, तो आपसी सामंजस्य बना के रखें। आज के दिन अगर ऑरेंज यानी कि संतरा खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग पीला रंग, लकी नंबर आज का आठ रहने वाला है। बात करेंगे धनु राशि की। धनु राशि में चंद्रमा प्रथम स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप धनु राशि वालों के लिए आज के दिन बहुत ही सकारात्मक रहने वाला है। आज के दिन आप अपने पराक्रम के बल पर और मेहनत के बल पर अपनी आय में बढ़ोतरी कर पाएंगे। यात्रा के भी योग बन रहे हैं आपके लिए और यात्रा आपकी शुभ रहने वाली है। व्यापार के लिए, जीवन जीने के लिए आपको आज नए सहयोगी भी मिल सकते हैं। बात करेंगे व्यापार और धन की। व्यापारियों के लिए आज के दिन बढ़िया रहने वाला है। आपके लिए आज अच्छे संयोग बन रहे हैं। आज के दिन कुछ नया कार्य आरंभ करेंगे तो उसमें आपको सफलता मिलेगी। लेकिन नया कार्य करने से पहले वीडियो के अंत में जरूर जान लें आज का शुभ समय क्या है। शुभ समय में ही नया कार्य आरंभ करें। विद्यार्थी की बात करें, विद्यार्थियों के लिए आज का दिन मध्यम रहने वाला है। विद्यार्थियों को आज निंद्रा ज्यादा आ सकती है, तो अपनी निंद्रा पर नियंत्रण रखें और अपना ध्यान अपने पढ़ाई पर ही लगावें। स्वास्थ्य की बात करें, स्वास्थ्य की दृष्टि से आज के दिन आपके लिए बढ़िया रहने वाला है। फिर भी अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें, ठंडी चीजें खाने से बिल्कुल बचें। प्रेम संबंध की बात करें, प्रेम संबंधों के लिए आज के दिन उत्तम रहने वाला है। आज नए संबंधों की शुरुआत हो सकती है। आज के दिन अगर दही खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग light yellow colour, lucky number आज का दो रहने वाला है। बात करेंगे मकर राशि की। मकर राशि में चंद्रमा दूसरे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप मकर राशि वालों के लिए आज का दिन थोड़ा खर्चीला रह सकता है। धार्मिक कार्यों पर और मांगलिक कार्यों पर आपके खर्चे हो सकते हैं। आपको आज कुछ अच्छे समाचार की प्राप्ति हो सकती है। प्रसन्नता में वृद्धि होगी, दिन भर खुश रहेंगे। आत्मसम्मान से भी आपका दिन आज भरा हुआ रहेगा। जहां कहीं भी जाएंगे आपको मान सम्मान मिलेगा। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो व्यापार करने वाले जातक आज थोड़ा संभल कर रहे हैं। अनावश्यक खर्च हो सकते हैं, जिसका पूरा प्रभाव आपके व्यापार पर पड़ेगा। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज के दिन बढ़िया रहने वाला है। मां सरस्वती का स्मरण करें, मेहनत करें, सफलता मिलेगी। स्वास्थ्य की बात करें, स्वास्थ्य आपका मध्यम रहने वाला है। गैस से संबंधित समस्या का सामना आपको करना पड़ सकता है, तो अपने स्वास्थ्य का ध्यान जरूर रखें। प्रेम संबंध की बात करें, जीवन साथी से खुशियां आपकी बढ़ सकती है। विवाह के प्रस्ताव आ सकते हैं। नए संबंधों की शुरुआत संभव है। आज के नींबू अपने खाद्य पदार्थ में शामिल करेंगे आप तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग ऑरेंज कलर, लकी नंबर आज का चार रहेगा। बात करेंगे अब kumb राशि की। kumb राशि में चंद्रमा तीसरे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज का दिन आपके लिए काफी बढ़िया रहने वाला है। आज आपकी कई प्रकार के इच्छाओं की पूर्ति हो सकती है। अपने से बड़े माता-पिता या बड़े भाई बहनों की कृपा प्राप्त होगी, मान सम्मान भी मिलेगा। प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। ऑफिस में सगे संबंधियों में और मित्रों में आपका मान सम्मान बढ़ेगा। आज के दिन आपके लिए कुल मिलाकर शुभ रहने वाला है। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो kumb राशि वालों के लिए आज अचानक से धन लाभ के योग बन रहे हैं। मकान और घर बनने के योग भी बन रहे हैं। व्यापारियों के लिए आज के दिन काफी लाभदायक भी रहने वाला है। आपके लिए आज अच्छे संयोग भी बन रहे हैं। अगर आज के दिन कुछ नया कार्य आरंभ करेंगे तो उसमें आपको सफलता मिलेगी। लेकिन नया कार्य आरंभ करने से पहले वीडियो के अंत में जोड़ जाने आज का शुभ समय क्या है। शुभ समय में ही नया कार्य आरंभ करें ताकि आपको सफलता की प्राप्ति निश्चित तौर पर हो। विद्यार्थी की बात करें अगर, तो विद्यार्थियों के लिए आज के दिन सामान्य रहने वाला है। अपने पढ़ाई में मन लगावें, सफलता इसी से मिलेगी।
स्वास्थ्य की बात करें, स्वास्थ्य की दृष्टि से आज के आपके लिए बढ़िया रहने वाला है। आज आपका मन और शरीर दोनों स्वस्थ रहेगा। प्रेम संबंध की बात करें, प्रेम संबंधों के लिए आज के दिन बढ़िया रहने वाला है। रिश्तों में नई शुरुआत हो सकती है। आज के दिन दूध या दूध से बनी हुई चीजें खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग light yellow colour, lucky number आज का छह रहेगा। बात करेंगे मीन राशि की। मीन राशि में चंद्रमा चौथे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप मीन राशि वालों के लिए आज के दिन रुके हुए कार्य को, फंसे हुए कार्य को बनाने वाला दिन है। जितने भी आपके रुके हुए फंसे हुए कार्य हैं उन सबको खत्म करने की कोशिश करें। आज उनको खत्म करने में आपको सफलता मिलेगी। मान सम्मान में भी वृद्धि होगी। पिता का सहयोग प्राप्त होगा। आपकी कुंडली से आपके संतान को सफलता की प्राप्ति होगी और उनके कार्य भी बनेंगे। साथ ही अपने गुस्से पर नियंत्रण रखें। किसी से लड़ाई झगड़े के योग बन रहे हैं तो लड़ाई झगड़ों से बचें। उत्तम यही रहेगा कि आप अपने आप पर नियंत्रण रखें, किसी से लड़ाई झगड़े नहीं होंगे। व्यापारियों की अगर बात करें तो व्यापार में आज आपको हानि हो सकती है। व्यर्थ के और फिजूल खर्चों से आपको बचना चाहिए। विद्यार्थी की अगर बात करें, विद्यार्थियों के लिए भी खर्चीला रह सकता है आज का दिन। आपका मन चंचल रहेगा, पढ़ाई में ही मन को लगाइए। स्वास्थ्य की बात करें, स्वास्थ्य की दृष्टि से आज के दिन आपके लिए मध्यम रहने वाला है। आज के दिन आपको किसी प्रकार की मानसिक परेशानी, किसी प्रकार की चिंता रह सकती है। बात करेंगे प्रेम संबंध की, तो प्रेम संबंधों के लिए आज के दिन सामान्य से कम रहने वाला है। जीवन साथी से वाद विवाद हो सकते हैं, तो आज आपसी सामंजस्य बना के रखना होगा आपको। आज के दिन ब्राउन राइस यानी कि पक्का चावल खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग भगवा रंग, लकी नंबर आज का तीन रहने वाला है। तो मित्रों ये था आज के बारह राशि का राशिफल। अब जान लेते हैं आज का शुभ समय। आज का शुभ समय यानी कि गुलिक काल रहने वाला है दिन के तीन बजकर सोलह मिनट से लेकर चार बजकर सैंतीस मिनट तक। इस समय में कोई भी नया कार्य आरंभ करेंगे तो उसमें आपको सफलता मिलेगी। आज का अशुभ समय यानी कि राहु काल रहने वाला है शाम के चार बजकर सैंतीस मिनट से लेकर पांच बजकर अट्ठावन मिनट तक। इस समय में कोई भी नया कार्य करने से बिल्कुल बचें, इसमें आपको असफलता हाथ लग सकती है। दिशाशूल पश्चिम दिशा में रहने वाला है। पश्चिम दिशा में किसी भी खास प्रयोजन से यात्रा ना करें, यहाँ पे आपको नुकसान हो सकता है। और शुभ खाद्य आज का पान रहने वाला है। पान का एक टुकड़ा भी खाकर यात्रा आरंभ करेंगे तो आपके कार्य आज बनेंगे। तो मित्रों ये था आज का संपूर्ण राशिफल। कल के संपूर्ण राशिफल के लिए जुड़े रहें Dharma Shiksha के साथ और देखते रहिए Dharma Shiksha. जय माता दी।